नमस्कार। क्या आपको पता है इंसान का सबसे अच्छा साथी कौन है? जो सारे रिश्ते नातों से ऊपर हैं। सारे रिश्ते नाते एक तरफ रह जाते हैं, लेकिन वह साथी अगर वह सही होना तो आप हमेशा सबसे आगे रहोगे। और वो साथी है आपकी हेल्थ। अगर आपकी हेल्थ अच्छी रहेगी ना तो आप जीवन में कुछ भी कर पाओगे। अगर आपका ये साथी अगर कमजोर हो गया ना तो आप सारे रिश्ते नातों के लिए आप बोझ बन जाओगे। जीवन में एक बात हमेशा ध्यान रखना कि सब कुछ करना, लेकिन अपनी हेल्थ को कभी कमजोर मत करना। कहते हैं ना कि पहला सुख निरोगी काया। इंग्लिश में भी कहावत है, health is the wealth. यह सब क्यों बनी हुई है? अगर आपकी हेल्थ इंपॉर्टेंट है ना तो आप कुछ भी कर जाओगे। इंसान रोज अपनी भाग दौड़ भरी जिंदगी में लोगों के लिए करता रहता है, परिवार के लिए करता रहता है, समाज के लिए करता रहता है, अपने यार दोस्तों के लिए भी टाइम वेस्ट करता रहता है, सब कुछ करता रहता है। लेकिन जब उसे उसकी दिनचर्या के बारे में पूछा जाए कि क्या आप योग करते हो सुबह, क्या आप सुबह एक्सरसाइज करते हो, तो वो इंसान क्या कहता है, अरे यार मुझे तो सुबह टाइम ही नहीं मिलता, अरे यार मुझे तो शाम को भी टाइम नहीं मिलता है। आप, मुझे लगता है कि दुनिया का सबसे बड़े फूल हो, मूर्ख हो। आपके लिए, समाज के लिए टाइम है, आपको दोस्तों के लिए गपशप करने का टाइम है, मनोरंजन के लिए टाइम है आपको, आपको फेसबुक, इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप चलाने का टाइम है, आपको अपने कैरियर को बढ़ाने का टाइम है, आप सक्सेस होना चाहते हो उसके लिए आपको टाइम है। लेकिन जो चीज जिसकी प्रायोरिटी सबसे नंबर वन होती है उसके लिए ही आपको टाइम नहीं है। What is this, what are you doing? आप क्या कर रहे हो? जिसको आपको सबसे नंबर वन रखना चाहिए, फर्स्ट प्रायोरिटी जिसको रखना चाहिए आपकी हेल्थ को, उसके लिए ही आपके पास में टाइम नहीं है। लोग क्या करते हैं? लोग प्रॉपर्टी में इन्वेस्टमेंट करते हैं, लोग शेयर मार्केट में इन्वेस्टमेंट करते हैं, लोग म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट करते हैं, तरह तरह की एलआईसी में इन्वेस्टमेंट करते हैं, तरह तरह की पॉलिसियों में इन्वेस्टमेंट करते हैं। हर जगह इन्वेस्टमेंट करता है इंसान कि यार भविष्य मेरे लिए अच्छा रहेगा, जब मैं वृद्धावस्था में जब ये पैसा आएगा तो मेरे लिए अच्छा रहेगा। लेकिन क्या आपको पता है, क्या आप अपने हेल्थ के ऊपर इन्वेस्टमेंट करते हो?
जीवन में एक बात ध्यान रखना, आप सारे इन्वेस्टमेंट करते हो, अपने परिवार के लिए इन्वेस्टमेंट करते हो, अपने समाज के लिए इन्वेस्टमेंट करते हो, अपने बच्चों के लिए इन्वेस्टमेंट करते हो, अच्छी बात है। लेकिन अगर आप अपनी हेल्थ पर इन्वेस्टमेंट नहीं करोगे ना, तो मेरी नजर में ये सारे इन्वेस्टमेंट आपके बेकार हैं। जस्ट थिंक, एक बात सोचिए, आपके पास में करोड़ों रुपए पड़े हैं, जिंदगी भर आपने करोड़ों रुपए कमाए, अपने परिवार के लिए कमाए, अपने समाज के लिए कमाए, दोस्तों अपने बेटा बेटी के लिए कमाए, समाज के लिए कमाए कि समाज में मैं चैरिटी करूंगा, मेरा नाम होगा, यार दोस्तों को मैं उधार दूंगा, उनकी भलाई होगी, अच्छी बात है। मैं अपने बेटा बेटी के लिए भी पैसे कमाऊंगा, उनको भी ज़िंदगी में कुछ तकलीफ ना देखने पड़े, अच्छी बात है। सारे पैसे आपने कमा लिए, सब कुछ कर लिया, लेकिन मान लो, इमेजिन, आप हॉस्पिटल में एक बेड पर पड़े हुए हैं और बेड पर पड़े हुए हो और साथ में आपके पैसे भी हैं, तो समझ लेना कि आपने पूरे जीवन में अपने हेल्थ पर इन्वेस्टमेंट नहीं किए, तो वह पैसा, वह करोड़ों रुपए आपके लिए किस काम के? मैं तो कहता हूं वो एक मिट्टी के बराबर है। अगर आपकी हेल्थ अच्छी नहीं है तो वो धूल के बराबर है वो पैसा, वो किस काम का? अगर आपकी हेल्थ अच्छी है ना, तो आपको पूरी दुनिया अच्छी लगेगी, आपको यार दोस्तों का साथ अच्छा लगेगा, आपको अपने बेटे बेटियों का साथ अच्छा लगेगा, आपको कहीं जाना अच्छा लगेगा अगर आपकी हेल्थ अच्छी है तो। अगर आपकी हेल्थ अच्छी नहीं है ना, तो आपको कहीं पे भी अच्छा नहीं लगेगा, आपका कहीं पे भी आपका मन नहीं लगेगा। चाहे करोड़ों रुपए आपके पास होंगे, करोड़ों रुपए आपके बैंक बैलेंस होंगे, लाखों की प्रॉपर्टी होगी, और अगर आपकी हेल्थ अच्छी नहीं होगी ना, तो आपका मन कहीं नहीं लगेगा, आप हमेशा दुखी रहोगे। इसलिए जीवन में हमेशा ध्यान रखना कि आपका यह हेल्थ वाला साथी, इसने अगर साथ छोड़ दिया ना, तो पूरी जिंदगी आप पछताओगे। आप बीमार हो गए मान लीजिए, जिंदगी की भाग दौड़ भरी जिंदगी में आपने अपने हेल्थ पर ध्यान दिया, आप बीमार हो गए, आप बिस्तर पर पड़ गए, ठीक है, दो तीन दिन, चार दिन, पाँच दिन बीमार हो गए तो हर कोई आपकी सेवा कर लेंगे। लेकिन अगर आप साल भर छः महीने बीमार रहोगे ना, तो आपका परिवार, आपके समाज, आपके दोस्त, कोई आपका साथ नहीं देगा। ठीक है, वो दस मिनट के लिए आपके लिए मिलने आ जाएंगे, फिर क्या आप तो चौबीस घंटे वो तकलीफ सहन करोगे, तो क्या वो चौबीस घंटे तकलीफ वो सहन करेंगे? नहीं, वो आपको सहन करनी होगी। तो इससे अच्छा तो आप अपने पहले अपने हेल्थ पर इन्वेस्टमेंट करें, फिर दूसरी जगह इन्वेस्टमेंट करें। जीवन में आपकी हेल्थ अच्छी रहेगी ना, तो आप कोई भी लक्ष्य आपके लिए मुश्किल नहीं होगा।